राजस्थान में कांग्रेस का मिशन 25। राजस्थान में रिवाज बदलने की कोशिश। राजस्थान में कांग्रेस का हाल है बुरा।
चुनाव के पहले बागी हो जाना क्या एक प्रथा बन चुकी है? क्योंकि जब जब चुनाव नजदीक आते हैं तब तक ये कहा जाता है कि नेता अपना फायदा देखते हुए बगावत कर जाते हैं। हम बात कर रहे हैं राजस्थान की। राजस्थान चुनाव नजदीक है, तारीखों का ऐलान हो चुका है और यहाँ पर वोटिंग भी, मतदान भी जारी है। लेकिन सवाल ये उठ रहा है कि क्या अब सचिन पायलट सहित तमाम ऐसे नेता होंगे जो पार्टी को छोड़कर किसी और नेता में चला जाएंगे? क्योंकि ये सवाल बार बार आया कि ashokgehlotvssachinpilot की जो लड़ाई है वो अभी भी खत्म होने का नाम नहीं ले रही है। ऐसे पार्टी में कौन-कौन से नेता हैं जो कहीं ना कहीं गहलोत से नाराज हैं या फिर कांग्रेस से नाराज हैं? इन तमाम मुद्दों पर हम बारीकी से चर्चा करेंगे और जानेंगे कि आखिर राजस्थान की सियासत में इस बार लोकतंत्र की कुर्सी पर कौन बैठने वाला है, अगला सीएम कौन होगा, क्या भाजपा सरकार इस बार कांग्रेस को टक्कर दे पाएगी? ये तमाम सवाल रहेंगे। हमारे साथ मौजूद है हमारे सहयोगी राकेश मोहन सिंह सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत धन्यवाद।
सर, मेरा सवाल आपसे ये रहेगा कि राजस्थान चुनाव नजदीक है, आप देख सकते हैं किस तरीके से चुनाव प्रचार भी चल रहा है। क्या आपको लगता है कि यहाँ पर कोई ऐसे नेता होंगे जो बगावत कर जाएंगे सिंधिया की तरह और यहाँ पर कांग्रेस का जो है सुपड़ा साफ कर देंगे?
देखिए ऋतिक, बहुत बेहतर प्रश्न आपने किया है। जिस तरीके से राजस्थान में कांग्रेस मेहनत कर रही है, कांग्रेस रिवाज बदलने के लिए मेहनत कर रही है। पिछले तीन सालों से ये देखा गया है कि राजस्थान में हर पाँच साल में सत्ता का परिवर्तन होता है, रोटेशन रहता है। पाँच साल भाजपा के पास, पाँच साल कांग्रेस के पास। उसी के तहत 2018 में कांग्रेस जीती भी और सत्ता में आई भी। लेकिन उसके बाद लगातार जो कांग्रेस के भीतर गुटबाजी बढ़ने लगी, सत्ता लोलुपता इतनी ज़्यादा अधिक हो गई कि सचिन पायलट कुछ विधायकों को लेकर हरियाणा के एक होटल में रुक जाते हैं, अशोक गहलोत अपने बाकी विधायकों को रिजॉर्ट में बंद कर देते हैं। तो ये जो तमाम गुटबाजी सत्ता मिलने के बाद कांग्रेस में शुरू हुई, अशोक गहलोत और सचिन पायलट के बीच या अन्य नेताओं के बीच, वो 2018 से बदस्तूर जारी हो रहते हुए अभी तक जारी है। लगभग कांग्रेस के ऐसे 25 उम्मीदवार हैं या भावी उम्मीदवार थे जिनकी टिकट कांग्रेस ने काट दी, जिसके बाद उन भावी उम्मीदवारों ने आधिकारिक रूप से कांग्रेस के मौजूदा उम्मीदवारों के सामने अपने आप को निर्दलीय पेश कर दिया है, जिसने कांग्रेस की टेंशन को काफी हद तक बढ़ा दिया है। इसी के लिए कांग्रेस ने मिशन 25, मैं दर्शकों को बताऊं कि मिशन 25 शुरू किया है, जिसके तहत दिग्गज नेताओं को मैदान में उतारा जाएगा और जो बागी हैं उनका मान मनोबल का दौर शुरू होगा। राजस्थान में चुनावी गारंटियां दे रही है अशोक गहलोत सरकार, लोक लुभावन योजनाओं के जरिए कांग्रेस सत्ता में लौटना चाहती है। लेकिन ये जो 25 बागी हैं ये कहीं ना कहीं कांग्रेस के लिए एक मुसीबत का सबक बन गए हैं। जैसे मैं आपको बताऊं कि कईयों ने बड़े-बड़े चेहरों के सामने अपने उम्मीदवार घोषित कर अपने आप को उम्मीदवार के रूप में पेश कर दिया है। लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ी बात जो ऋतिक ये है कि ज़्यादातर ऐसे लोग हैं जो गहलोत गुट के लोग हैं, यानी जो गहलोत आला कमान और हाईकमान को कहीं ना कहीं इस बात की धमक दिखाते रहे कि हम मेरे साथ अधिकतर विधायकों का का इंटैक्ट है, जुड़े हुए हैं अधिकतर विधायक, <coughs> वही अशोक गहलोत के जो खास कांग्रेसी नेता राजस्थान में है, वही ज़्यादा बगावत कर रहे हैं, जिसके लिए अब आला कमान भी सचेत हो गया है। उन्होंने अशोक गहलोत, गोविंद सिंह डोटासरा जो राजस्थान के प्रभारी है सुखजिंदर सिंह रंधावा से को आगे रखा है और उन्हें मान मनोबल के लिए राजस्थान में मान मनोबल हो सके इसके लिए जिम्मेवारी सौंपी है। लेकिन अशोक गहलोत के लिए एक बड़ा ड्रॉबैक है। अशोक गहलोत जो अपने आप को राजस्थान जी।
सर, बीच में आपको टोकूँगा, सवाल यहाँ पर ये लूँगा कि अगर ऐसा कुछ होता है, नेता यहाँ पर जो है बागी हो जाते हैं, आपने यहाँ पर जिक्र भी किया, कई सारे नाम आपने लिए यहाँ पर, लेकिन अगर बगावत हो जाती तो कांग्रेस पार्टी का प्लान क्या होगा? क्योंकि चुनाव देखो लगातार चल रहे हैं और इस बीच अगर यहाँ बागी होते हैं नेता तो कहीं ना कहीं कांग्रेस को झटका लगेगा। सिंधिया आपने देखा होगा मध्य प्रदेश के अंदर सिंधिया जो बागी हो जाते हैं, यहाँ पर कमलनाथ की सरकार गिरा देते हैं, शिवराज को फिर से सीएम बना देते हैं। अगर ऐसा कुछ होता है तो आपको लगता है कि गहलोत ने जो बड़े बड़े वायदे किए हैं, कांग्रेस ने जो वायदे किए वो टूट जाएंगे? और अगर टूटते हैं तो प्लान कैसे बनाएंगे पार्टी को जोड़ने के लिए चुनाव के पहले?
और देखिए ऋतिक, जनता के बीच में कहीं ना कहीं ये एक अगर पार्टी में बगावत सार्वजनिक हो जाती है, 25 जो उम्मीदवार है जो अभी बगावत अंदर खाने बात आ रही है मीडिया रिपोर्ट्स में, अगर सार्वजनिक हो जाती है तो जनता के मन में ये चिंता का भाव आ जाएगा कि जो पार्टी खुद में एकजुट नहीं है, जो संगठन खुद में एक साथ काम नहीं कर पा रहा है, वो हमारे हितों का संरक्षण कैसे करेगा, हमारे हितों को एकजुट कैसे करेगा। तो ये कांग्रेस के लिए बड़ी मुसीबत है, क्योंकि कोई भी दल अगर संगठन के स्तर पर मजबूत होगा तभी वह चुनाव में बेहतर रूप से विजय प्राप्त करके आ सकता है।
सर, मैं लगातार देख रहा हूँ कि आपके हाथों में कुछ पेपर्स भी हैं जो, जो सबूत के तौर पर आप लेकर आए कि आखिर क्या चल रहा है राजनीति में। सर, आपके पेपर्स में मुझे साफ तौर पर दिख रहा है कि ये कांग्रेस का प्लान। सर, मैं चाहूंगा कि दर्शकों को एक बार आप ये प्लान बताएं कि आखिर कांग्रेस किस प्लान के तहत जो है आगे बढ़ना चाह रही है।
देखिए, कांग्रेस ने अभी जिस रूप में डोटा, गोविंद सिंह डोटासरा और अशोक गहलोत और क्या बोलते हैं सुखजिंदर सिंह रंधावा जो प्रभारी हैं, उनको जिम्मेवारी सौंपी है मान मनोबल के लिए। लेकिन कांग्रेस का एक प्लान ये भी है कि जो कांग्रेस के राज्यसभा सांसद हैं और लंबे समय तक राजस्थान के प्रभारी रहे हैं मुकुल वासनिक, उनको होल्ड पर रखा है कांग्रेस ने और उनको किसी भी वक्त कांग्रेस भेज सकती है मुकुल वासनिक को कि जो बागी नेता हैं वो आला कमान का संदेश लेकर वहां जाएं और उनसे बात करें और चुनाव तक उनको शांत रहने के लिए कहें। और एक दूसरा मुमकिन ये भी है कि चुनाव के बाद उन्हें अलग-अलग बोर्ड्स में, अलग-अलग सरकारी समितियों में या सहकारी समितियों में बड़े-बड़े पदों को बड़े-बड़े पद ऑफर किए जा सकते हैं कि आप चुनाव तक शांत रहिए, चुनाव लड़ने दीजिए, पार्टी को विजय होने दीजिए।
सर, अभी आपने यहाँ पर जिक्र किया कि बड़े-बड़े पद ऑफर किए जा सकते हैं। सिर्फ राजनीति में कुर्सी का ही खेल है और कुर्सी के खेल पर जो है कहीं ना कहीं सत्ता की लड़ाई इतनी विशुद्ध हो जाती है कि कई बार देखा जाता है कि नेता एक दूसरे को गाली भी दे देते हैं। तो क्या आपको लगता है कि ये कुर्सी का खेल है, सीएम बनने की होड़ है, इस वजह से कांग्रेस की लुटिया डूब रही है? क्योंकि आप ये देखिए कि जो आंकड़े सर्वे है उसमें ये कहा गया था कि पांच में से चार राज्य ऐसे रहेंगे जिसमें कांग्रेस जीतने वाली है, लेकिन आपने बगावत का जिक्र कर दिया, कांग्रेस के प्लान का जिक्र कर दिया, पदों का जिक्र कर दिया। तो मेरा आपसे यही सवाल रहेगा कि क्या पद के लिए, कुर्सी के लिए कांग्रेस पार्टी इस बार डूबती हुई नजर आएगी या फिर सीएम बनना ही सबसे बड़ी बात है राजनीति में?
देखिए ऋतिक, कोई भी राजनीतिक दल है वह चाहता है कि लंबे समय तक वह सत्ता में बना रहे। कांग्रेस बनी भी रही, इसके लिए कांग्रेस ने उन्नीस सौ सड़सठ में कई राज्यों की सरकारों को निष्कासित भी कर दिया। वो हाल कांग्रेस का बदस्तूर अभी तक भी जारी है। कांग्रेस में ये है कि एक आला कमान और हाई कमान का कल्चर है। जो आला कमान हाई कमान की तरफ से संदेश आया वही संदेश अंतिम होगा। तो लेकिन जो राजस्थान में कांग्रेस की स्थिति एक ये भी है कि कांग्रेस के कार्यकर्ताओं को ही नहीं पता कि अगर एक बार हम जीत गए तो अगली बार कब जीतेंगे। इसीलिए ये एक तरीके का जो लड़ाई झगड़ा का माहौल है बना रहता है। चाहे आप छत्तीसगढ़ में देख लीजिए, टी एस सिंहदेव सीनियर लीडर है छत्तीसगढ़ के, लेकिन उन्होंने एक बार बीच में दावा कर दिया था कि राहुल गांधी ने उनसे वादा किया था कि ढाई ढाई साल मुख्यमंत्री पद आप दोनों रहेंगे, भूपेश बघेल और टी एस सिंहदेव। लेकिन भूपेश बघेल ने सत्ता छोड़ी नहीं, ढाई साल बाद तो उनको बड़े मान मनोबल करके शांत कराया गया कि भैया अगली बार होगा तो आपके लिए कुछ बेहतर और विकल्प देखे जा सकते हैं। उनका प्रमोशन भी किया गया। कर्नाटका देख लीजिए, सिद्धरमैया और डीके शिव कुमार कैसे एक मतलब कि अंदर खाने तो विचार चलते रहे, गुटबाजी चलती रही, लेकिन बाहर नहीं आने दिया, सार्वजनिक नहीं होने दिया, लेकिन अंदर खाने सिद्धरमैया और डीके शिव कुमार में गुटबाजी थी। हिमाचल जीते, हिमाचल में देख लीजिए सुखविंदर सिंह सुक्खू और विक्रमादित्य सिंह जो पूर्व मुख्यमंत्री के पुत्र है और उनकी पत्नी ने किस तरीके से अपने कार्यकर्ताओं, उनके कार्यकर्ताओं ने हंगामा किया, विरोध किया सुखविंदर सिंह सुक्खू के मुख्यमंत्री बनने का। तो ये कांग्रेस में एक परंपरा चली आ रही है और पता नहीं कांग्रेस 1980 के बाद से ही इस तरह की गुटबाजी को शांत क्यों नहीं कर पा रही है, क्योंकि गुटबाजी का ही नतीजा है कि महाराष्ट्र में कांग्रेस ने एनसीपी जैसी पार्टी को जन्म दे, कांग्रेस ने एनसीपी जैसी पार्टी को जन्म दे दिया और गुटबाजी का ही नतीजा है मेरे ख्याल से कि कांग्रेस से टीएमसी भी निकली। तो ये देखिए तमाम जो चीजें हैं वह गुटबाजी का ही नतीजा है। और तो कांग्रेस 1980 के बाद से ही इस पूरे मामले को शांत नहीं कर पाई है। तो कांग्रेस जो अभी हाल के समय में जो कांग्रेस का पूरा विस्तार है या कांग्रेस जो अभी कांग्रेस है, वहां पर सभी को कुर्सी के वर्चस्व की अधिक चिंता है।
बिल्कुल, यहाँ पर हमारे साथ थे राकेश मोहन सिंह, उन्होंने तमाम बातों का जिक्र किया और राजस्थान के चुनाव की जो रणनीति है कांग्रेस की उसके बारे में आपको बताया कि आखिर कैसे जो है नेता कुर्सी की लालच में बगा, बगावती तेवर अपना सकते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ पर राजस्थान में नहीं, तमाम राज्यों में कांग्रेस की किरकिरी हो रही है। आप छत्तीसगढ़ चलें तो यहाँ पर सट्टेबाजी में भूपेश बघेल पकड़े जाते हैं। आप यहाँ पर राजस्थान चलें तो यहाँ पर आंतरिक कलह खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। और अगर हम लोग तेलंगाना, मिजोरम की बात करें, मध्य प्रदेश की बात करें तो वहाँ भी जो है कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी को इतना समर्थन नहीं मिल रहा जितना समर्थन मिलना चाहिए। हालांकि राहुल गांधी पहुंच रहे हैं, तमाम सवालों को लेकर बीजेपी पर हमलावर भी पंद्रह लाख का जो है सवाल पूछ लिया कि पंद्रह लाख किसके खाते में है। तो सवाल यहाँ पर ये उठता है कि अब राजस्थान के चुनाव में कैसे जो है सीएम गहलोत, sachin pilot सहित तमाम नेताओं को जो है खुश कर पाएंगे, कैसे अपने पास जो है लेकर आ पाएंगे, उनको मना पाएंगे? क्योंकि अगर यहाँ पर नेताओं ने सच में जो है बगावत कर ली, हालांकि जो सर ने बताया उसमें सच्चाई है, लेकिन अगर पूरी तरीके से बगावत कर ली, ऐलान अनाउंसमेंट कर दिया, तो कहीं ना कहीं राजस्थान में यहाँ पर कांग्रेस का सुपड़ा साफ होता हुआ नजर आएगा और जो सपना भाजपा पार्टी देख रही है उसका साकार होता हुआ नजर आएगा। दर्शकों, आपको क्या लगता है कि क्या यहाँ पर सीएम अशोक गहलोत अपने नेताओं को मना पाएंगे या फिर उनको जो है यहाँ पर त्यागते हुए नजर आएंगे? आज के इस खास प्रोग्राम में बस इतना ही। देखते रहिए next nine news political byte.